नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel A K online point में। फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से आप लोगों के लिए लेटेस्ट सूचना लेकर आ चुका हूं। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, बिहार सरकार के सात निश्चय में एक आर्थिक हल युवाओं को बल के अंतर्गत बिहार स्टूडेंट क्रेडिट योजना, मुख्यमंत्री निश्चित निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना, कुशल युवा कार्यक्रम के तहत आवेदन करने की ऑनलाइन प्रक्रिया। तो यहाँ पर बिहार स्टूडेंट क्रेडिट योजना और मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना की ऑनलाइन आवेदन करने की संपूर्ण प्रक्रिया के बारे में हम आपको बताएंगे। ऑनलाइन आवेदन हेतु वेब पोर्टल पर निबंधन की प्रक्रिया यहाँ पर दी गई है, जो कि हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, हम आपको बता दें, यदि आप बिहार स्टूडेंट क्रेडिट योजना से क्या है कि इंटरेस्ट रखते हैं या फिर आप बिहार सरकार के द्वारा ये जो योजना चलाई गई है और इसके बारे में हम आवेदन प्रक्रिया की संपूर्ण जानकारी देंगे। यदि आप इससे इंटरेस्टेड रखते हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बिहार सरकार द्वारा ये योजना चलाई गई है। कैसे ऑनलाइन आवेदन करोगे, आगे चल के आप वीडियो में सारी जानकारी आप पा सकते हो। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। एंड फ्रेंड्स, यदि आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आप लोगों के लिए लेटेस्ट जॉब से जुड़ी दो से तीन वीडियो डेली अपलोड करता रहता हूं। साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मिलेगा, वहां पर आपको ये नोटिफिकेशन शेयर कर दिया जाएगा, ज्वाइन जरूर कीजिएगा। चलिए आपको ले चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। जैसे फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हो, ये ऑफिशियल वेब पोर्टल जारी किया गया है। एंड आप लोग देख पा रहे हो ऑनलाइन आवेदन हेतु वेब पोर्टल पर निबंधन की प्रक्रिया। तो ऑनलाइन आवेदन की सारी प्रक्रिया हम आपको बताएंगे। एक बार इस योजना के बारे में फिर से जान लीजिएगा कि बिहार स्टूडेंट क्रेडिट योजना, मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायक भत्ता योजना के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। ये केवल केवल बिहार के लोगों के लिए है। एंड आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर दिया गया कि web portal W W dot seven N I S H C H A Y Yuva, आप लोग देख पा रहे हो Yuva up mission dot Bihar dot G O V dot in पर ये Official website है। इस वेबसाइट को आप लोग ओपन करोगे, ठीक। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है कि न्यू एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करें, ठीक। उसके बाद आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देंगे। अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी व आधार नंबर को दर्ज करें। सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। जैसे ही क्लिक करोगे आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आ जाएगी। तो दर्ज मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी पर अलग-अलग ओटीपी प्राप्त होगा। दोनों पर अलग-अलग ओटीपी आएगी, ईमेल आईडी पर और मोबाइल नंबर पर। तो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से प्राप्त ओटीपी दर्ज करें, उसको आप दर्ज करेंगे। छठा स्टेप है। फिर आपका सातवां स्टेप यहाँ पर आता है कि योजना का चयन करें तथा संबंधित पर क्लिक करें। तो इन दो योजनाओं में से दो या तीन जो योजनाएं चल रही हैं, इनमें से आपको कौन सी योजना चाहिए, जैसे कि बिहार स्टूडेंट क्रेडिट योजना, तो वहाँ पर आप एक चूज कर लीजिएगा, ठीक। एंड आप जब चूज करोगे तो दर्ज मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी पर यूजर आईडी एवं पासवर्ड प्राप्त होगा। तब आपको यूजर आईडी एंड पासवर्ड दे दिया जाएगा।
फिर प्राप्त यूजर आईडी एंड पासवर्ड का उपयोग करें और वेब पोर्टल पर लॉगिन करें। फिर उसके बाद आप वेब पोर्टल पर लॉगिन कर लीजिएगा। थोड़ा जूम कर देते हैं, आई होप आपको क्लियर दिख रहा होगा। उसके बाद पासवर्ड बदलने की विकल्प के साथ नया पेज खुलेगा और इसमें वर्तमान पासवर्ड तथा नया पासवर्ड आप स्वयं चयन करें और दर्ज करें, सबमिट पर क्लिक करें। उसके बाद आप लोग देख पा रहे हो निबंधन की प्रक्रिया पूर्ण हुई, तो आपका यूजर आईडी और पासवर्ड वाली प्रक्रिया पूर्ण हो गई। अब आप तत्काल या बाद में कभी भी इस यूजर आईडी एवं पासवर्ड से लॉगिन करें, ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आप उसी टाइम ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो या फिर आपके पास टाइम नहीं है तो थो-, थोड़े दिनों बाद इस यूजर आईडी एंड पासवर्ड की मदद से आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया के बारे में चलिए जान लेते हैं। तो पहला स्टेप है कि web portal W W dot seven N I S H C H A Y dot Yuva up mission dot Bihar dot G O V dot in पर जाएं और अपने यूज़र आईडी और पासवर्ड का उपयोग करके लॉगिन करें। प्रदर्शित पेज पर व्यक्तिगत सूचना दर्ज कर सेव एज ड्राफ्ट पर क्लिक करें, फिर सबमिट पर क्लिक करें और कंफर्म हेतु ओके पर क्लिक करें। प्रदर्शित पेज में योजना का लाभ लेने हेतु वांछित सूचनाएं दर्ज करें। फिर यहाँ पर पांचवा स्टेप बताया जा रहा है कि प्रत्येक घोषणा के विरुद्ध बने बॉक्स को टिक करें एवं प्रीव्यू पर क्लिक करें और भरे हुए फॉर्म का प्रीव्यू देखने के बाद प्रीव्यू पेज को क्लोज करें और सबमिट पर क्लिक करें। आवेदन की पावती यानी कि यहाँ पर यूनिक यूजर आईडी के साथ मोबाइल नंबर तथा ईमेल आईडी पर प्राप्त होगी तथा आवेदन की पीडीएफ प्रति भी ईमेल पर प्राप्त होगी। तो आपको ईमेल की आवेदन की पीडीएफ यानी कि पीडीएफ फाइल आप लोगों को ईमेल पर सेंड कर दी जाएगी। उसके बाद आप लोग देख पा रहे हो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूर्ण हुई। फिर ऑनलाइन आवेदन के बाद चयनित जिले के जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र डीआरसीसी पर किसी भी कार्य दिवस को आकर कागजातों का सत्यापन करा सकते हैं। तो आपको डीआरसीसी पर किसी भी कार्य दिवस पर आकर कागजों का सत्यापन कराना है और ऑनलाइन आवेदन करते समय जो भी आपसे कागजात यानी दस्तावेज मांगे जाएंगे वो दस्तावेज आपको लेके आने हैं। और जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र पर आने से पूर्व अपने ईमेल आईडी तथा वेब पोर्टल पर यूजर आईडी एवं पासवर्ड से लॉगिन कर पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर लें। उस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करके उसकी हार्ड कॉपी निकाल लें। पीडीएफ प्रति निर्धारित स्थान पर फोटो, वहां पर फोटो भी चिपकाई जाएगी एवं आवेदन की हस्ताक्षरित करें और वहां पर आपका सिग्नेचर लिया जाएगा, उसको सिग्नेचर भी कर देना है। आवेदन की पीडीएफ प्रति में वर्णित वांछित कागजातों के अनुसार उसकी मूल एवं एकत्रित कर लें तथा पूरे सेट की एक छायाप्रति तैयार कर लें और कागजातों की छायाप्रति को सह प्रमाणित करें। फोटोयुक्त हस्ताक्षरित आवेदन की पीडीएफ प्रति सभी मूल कागजात तथा सभी कागजातों की स्वप्रमाणित छायाप्रति के साथ अपने जिले के जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र पर जाकर अपने कागजातों का सत्यापन कर लें। कागजातों के सत्यापन के पश्चात इसकी मूल प्रति वापस कर दी जाएगी तथा सत्यापन एवं निबंधन संबंधित रसीद आपको प्राप्त होगी। तो आपका जो मूल प्रति होगा उसको वापस करके बाकी जो टू कॉपी होंगी वो ले लेंगे, साथ में आपको एक रसीद भी दे दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या क्या हैं आपको आगे चल के बताएंगे।
निबंधन एवं आवेदन करते समय बरती जाने वाली सावधानियां क्या हैं कि वेब पोर्टल, आप थोड़ा जूम कर देते हैं, ये देख पा रहे हो, वेब पोर्टल अपना वही दर्ज करें जो मैट्रिक दसवीं के प्रमाण पत्र के अंकित हैं, यानी कि जो डेट ऑफ बर्थ होगा और जो आपका नाम होगा हाई स्कूल के मार्कशीट पर ही कीजिएगा। ऑनलाइन आवेदन करने से पूर्व आवेदन प्राप्त की हार्ड कॉपी भर सभी सूचनाओं को भर सकते रख लें ताकि ऑनलाइन भरने के बाद आसानी हो। और व्यक्तिगत सूचना प्रपत्र में सही तथ्य भरें, गलत सूचना दर्ज करने पर कानूनी कार्रवाई आपसे की जाएगी। एंड आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर कि अप, अपना यूनिक आईडी एंड नंबर याद रखें ताकि भविष्य में उसका उपयोग कर, यानी कि आप अपने जो फॉर्म फिल करके हार्ड कॉपी निकालोगे उसका टू कॉपी निकाल के रख लीजिएगा, वो आगे चलकर कहीं भी आपका काम देगा। ठीक, आपके द्वारा आवेदन की स्थिति की जानकारी प्राप्त की जा सकेगी। सबमिट बटन पर दबाने पर पूर्व सेव एज ड्राफ्ट का बटन दबाकर दर्ज कर सूचनाओं को जांच लें, क्योंकि सबमिट बटन दबाने के बाद दर्ज व्यक्तिगत एवं वांछित सूचनाओं में किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं किया जाएगा। पूर्ण रूप से संतुष्ट होने पर भी सबमिट बटन दबाएं। अब इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या है यहाँ पर देख पा रहे हो, सुगमता पूर्ण ऑनलाइन आवेदन। एंड यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि अपना आधार कार्ड एवं आवासीय प्रमाण पत्र बना बनवा लें, किसी अनुसूचित bank में अपना खाता खुलवा लें, अपना ईमेल आईडी बनवा लें और Bihar student credit card योजना के लिए अभिभावक सह अभिभावक का आधार कार्ड एवं ईमेल आईडी बनवा लें। और इन योजनाओं से संबंधी भी प्रकार की जानकारी, किसी प्रकार की जानकारी आपको चाहिए तो इस टोल फ्री नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं, या फिर सभी जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र पर ऑनलाइन आवेदन करने की निःशुल्क सुविधा भी उपलब्ध है। वहां पर जाकर आप ऑनलाइन आवेदन निःशुल्क कर सकते हैं। अगर आपसे पैसा मांगा जाता है तो आप पैसा देने से मना कर दीजिएगा। और जल जीवन हरियाली होगी, जीवन में खुशहाली होगी, श्रृंखला बनाते तैयारी होगी। 19 जनवरी को सबकी भागीदारी होगी, ये अलग उनका कुछ टैगलाइन है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है। यदि आप इन योजनाओं से इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग ज़रूर इसका ऑनलाइन आवेदन कीजिएगा। ठीक फ्रेंड्स, जानकारी आपको कैसी लगी वीडियो को लाइक करके बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें लेटेस्ट जॉब की सूचना पाने के लिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और हाँ, ये नोटिफिकेशन यदि आप चाहते हो तो टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, या फिर टेलीग्राम पर डायरेक्ट आप सर्च कर लोगे ak online point, आपको मेरा चैनल दिख जाएगा और ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर नोटिफिकेशन शेयर कर दिया जाएगा। तो जानकारी कैसी लगी वीडियो को लाइक करके बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।